नमस्कार दोस्तों, मैं सोनी गौतम, Gauttam concept पर आपका स्वागत करता हूं। और फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक। साथियों, आज हम बात करेंगे जो हमारा राष्ट्रीय ध्वज है उसमें तीन रंग होते हैं, केसरिया, सफ़ेद, हरा। आखिर वो किस चीज़ के प्रतीक हैं, उनका महत्व क्या है, इसी के बारे में हम आज बात करेंगे। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, ताकि टाइम पर आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलती रहे। साथियों, सबसे पहले तो आप ये जान लीजिए कि हमारा राष्ट्रीय ध्वज क्या है। तो इसका उत्तर है, हमारा राष्ट्रीय ध्वज है तिरंगा, ट्राई कलर, जिसको आप क्या बोलते हो, हॉरिजॉन्टल रेक्टेंगुलर ट्राई कलर। आप नॉर्मली दोस्तों तिरंगे के तौर पर याद रख लीजिए। हमारा राष्ट्रीय ध्वज क्या है, तिरंगा, इसमें तीन रंग हैं। सबसे ऊपर दोस्तों कौन सा है, केसरिया, सैफरन, उसके बाद दोस्तों सफ़ेद, वाइट, और सबसे नीचे कौन सा दोस्तों, हरा, ग्रीन। इस प्रकार आप देख सकते हैं कि हमारे राष्ट्रीय ध्वज में तीन रंग हैं। अब दोस्तों यहाँ पे एक बात और है, जो बीच में सफ़ेद रंग है उसके बीच में एक गोल चक्कर भी है, जिसका रंग क्या है, नेवी ब्लू। और दोस्तों जो ये चक्कर है इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं अशोक चक्कर, क्योंकि फ्रेंड्स जो सम्राट अशोक थे उनके शिलालेखों पे ऐसा चक्कर पाया जाता है, इसी वजह से इसको क्या कहते हैं, अशोक चक्कर, जिसके अंदर दोस्तों 24 तीलियां हैं, 24 स्पोक्स, जिनके अलग-अलग मतलब हैं। उनके बारे में फ्रेंड्स हम किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज हम नॉर्मली समझेंगे कि इन तीन रंगों का साथ में जो चक्कर है नेवी ब्लू कलर का, उनका मतलब क्या है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं सैफरन कलर की, जिसको आप एक केसरिया रंग कहते हैं या भगवा भी कह सकते हैं। फ्रेंड्स, आपने देखा होगा भारतीय संस्कृति के अंदर भगवे रंग को या केसरिया रंग को बहुत अधिक महत्व दिया गया है। इसके दोस्तों अनेक कारण हैं। आप सबसे पहले ये जान लीजिए जो केसरिया या भगवा रंग है वो किस चीज़ का प्रतीक है दोस्तों, वो है त्याग का प्रतीक, बलिदान का प्रतीक, ऊर्जा का प्रतीक, हिम्मत का प्रतीक। ठीक है दोस्तों, इन सब का प्रतीक क्या है, भगवा रंग या केसरिया या सैफरन कलर। इसलिए दोस्तों जो हमारे संविधान निर्माता थे उन्होंने हमारे राष्ट्रीय ध्वज में इस रंग को चुना। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको पता लगा केसरिया रंग किस चीज़ का प्रतीक है। तो फ्रेंड्स अब हम बात करते हैं व्हाइट कलर की, सफ़ेद रंग की। दोस्तों सफ़ेद रंग किस चीज़ का प्रतीक है? सफ़ेद रंग प्रतीक है दोस्तों सच्चाई का।
ईमानदारी का, शांति का। ठीक है दोस्तों, तो सफ़ेद रंग किस चीज़ का प्रतीक है दोस्तों? सच्चाई, ईमानदारी, शांति और एकता। तो इस प्रकार दोस्तों हमारे संविधान निर्माताओं ने सफ़ेद रंग को भी हमारे राष्ट्रीय ध्वज में महत्व दिया है। तीसरा रंग है दोस्तों हमारा हरा, ग्रीन। फ्रेंड्स, ये रंग किस चीज़ का प्रतीक है? ये है उर्वरता का, हरियाली का, प्रगति का, समृद्धि का। तो इस प्रकार दोस्तों हम देखते हैं कि हरा रंग भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इस प्रकार हरे रंग को भी हमारे राष्ट्रीय ध्वज में जगह दी गई। अब साथियों हम बात करते हैं जो बीच में सफ़ेद रंग है उसके बीच में जो आपका नेवी ब्लू कलर का चक्कर है, जिसको हम अशोक चक्र बोलते हैं, वो किस चीज़ का प्रतीक है? तो दोस्तों अशोक चक्र प्रतीक है विकास का, प्रगतिशीलता का, बदलाव का। ठीक है दोस्तों, जैसे पहिया घूमता रहता है, ठीक है, और हमारी गाड़ी आगे चलती रहती है, उसी प्रकार हमारा देश भी निरंतर आगे बढ़ता रहे, विकास करता रहे। इसलिए दोस्तों हमने अशोक चक्र को अपने राष्ट्रीय ध्वज में जगह दी है। तो दोस्तों ये थे तीनों रंग जिनका महत्व आप जान चुके हो। और दोस्तों इस प्रकार हम देख सकते हैं कि इनका हमारी राष्ट्रीय एकता और हमारी प्रगति में किस प्रकार महत्व है। यहाँ पे फ्रेंड्स मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ, जो हमारा राष्ट्रीय ध्वज है तिरंगा ट्राई कलर, इसको 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अडॉप्ट किया गया था। ठीक है फ्रेंड्स, ये डेट भी आपको याद रखनी है, 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day.